Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन देखेंगे, जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया तो जल्दी से Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको इसी तरह एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों, रक्त समूह का आविष्कारक कौन है? दोस्तों, रक्त समूह का आविष्कारक है लैंडस्टीनर, ठीक है, ऑप्शन ए लैंडस्टीनर। रक्त समूह ब्लड ग्रुप के खोजकर्ता कौन है? लैंडस्टीनर है। लुई पास्चर दोस्तों, इनको याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पाश्चराइजेशन की खोज और रेबीज की टीके की खोज किसने की थी? लुई पास्चर ने, ठीक है। पाश्चराइजेशन और रेबीज के टीके की खोज लुई पास्चर। और रॉबर्ट कोच ने किसकी खोज की थी? दोस्तों, रॉबर्ट कोच ने हैजे की टीका की खोज की थी रॉबर्ट कोच ने। तो आपको तीनों याद रखना है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो रक्त समूह का आविष्कारक कौन है? Landsteiner, option A. Question second है दोस्तों, आप हमारे साथ इस वीडियो में सॉल्व भी करते चलिए, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट में आपको कमेंट बॉक्स में अपना answer भी सबमिट करना है। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? दोस्तों, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है ओंकोलॉजी, ठीक है, ऑप्शन ए ओंकोलॉजी। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों? ओंकोलॉजी, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे बात करें अगर ऑर्गेनोलॉजी की, तो ऑर्गेनोलॉजी दोस्तों संगीत वाद्य यंत्रों उनके वर्गीकरण की स्टडी क्या कहलाता है? ऑर्गेनोलॉजी, ठीक है। संगीत वाद्य यंत्र और उनके वर्गीकरण का स्टडीज़ क्या कहलाता है? ऑर्गेनोलॉजी। और यहाँ पे न्यूरोलॉजी की बात करें तो न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र के रोगों से संबंधित एक्सपर्ट को क्या कहते हैं? न्यूरोलॉजी, ठीक है। विशेषज्ञ न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र के रोगों से संबंधित। तो कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? ओंकोलॉजी। क्वेश्चन थर्ड है दोस्तों, सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है? तो सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र है दोस्तों समुद्र, ऑप्शन डी, ठीक है। सबसे स्थायी पारिस्थितिक तंत्र क्या है? समुद्र है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आती है प्लीज़ लाइक करके मोटिवेट जरूर करें, काफ़ी टाइम लगता है, मेहनत लगती है इस वीडियो बनाने में, प्लीज़ लाइक करके हमें हौसला जरूर बढ़ाएं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो भी आपके फ्रेंड्स एग्जाम की तैयारी करें, ताकि उनकी भी मदद हो सके। क्वेश्चन नंबर चौथा है, धूल प्रदूषण रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष कौन सा है? दोस्तों धूल प्रदूषण रोकने के लिए जो सबसे उपयुक्त वृक्ष है वो है नीम, ठीक है। नीम जो है दोस्तों धूल प्रदूषण रोकने के लिए सबसे उपयुक्त वृक्ष है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण क्या कहलाता है? दोस्तों मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण परजैविक, ठीक है, परजैविक प्रदूषण मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर छठा है, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन सा है? दोस्तों सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण है हरे पौधे, ठीक है, ऑप्शन बी। सौर ऊर्जा का, सोलर एनर्जी का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन सा है? हरे पौधे हैं। क्वेश्चन सेवेंथ दोस्तों, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तो मनुष्य में मेरुदंड से दोस्तों थर्टी वन, ठीक है, इकतीस जोड़ी तंत्रिका तंत्र निकलती है, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन एट्थ है, रक्त जमने में किस तत्व की भूमिका होती है? दोस्तों रक्त जमने में जो महत्वपूर्ण भूमिका होती है होती है कैल्शियम की, ठीक है, ऑप्शन बी कैल्शियम।
क्वेश्चन एट दोस्तों, संपूर्ण शरीर के द्रव्यमान का कितने प्रतिशत रक्त की मात्रा होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी सेवन परसेंट, ठीक है। संपूर्ण शरीर के द्रव्यमान का कितने प्रतिशत रक्त की मात्रा होती है? Seven percent. Question tenth है, आयोडीन युक्त हार्मोन है, तो आयोडीन युक्त हार्मोन कौन सा है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा थायरॉक्सिन। थायरॉक्सिन हार्मोन ये आयोडीन युक्त हार्मोन है। क्वेश्चन इलेवेंथ है, मनुष्य के रक्त में कौन सा समूह सर्वदाता है? सर्वदाता समूह जो होता है दोस्तों होता है ओ, ठीक है, ओ जो होता है यूनिवर्सल डोनर होता है, और ए बी जो होता है दो, दोस्तों ये होता है सर्वग्राही। क्वेश्चन बारहवां है, मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? तो ये होती है दोस्तों तलुए पर, ठीक है, ऑप्शन डी। मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी है? तो तलुए की जो त्वचा होती है सबसे अधिक मोटी होती है। क्वेश्चन थर्टीन है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है दोस्तों वो है यकृत, ऑप्शन बी, ठीक है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग यकृत है। क्वेश्चन फोर्टीन है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो अपन देख चुके हैं यकृत है, रिपीट हो चुका है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दोस्तों, मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक कौन सा है? तो मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक है दोस्तों मेलानिन, ठीक है, ऑप्शन बी। मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक कौन सा है? मेलानिन है जो है मानव त्वचा को रंग देता है, ठीक है दोस्तों। क्वेश्चन सिक्सटीन है दोस्तों, त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? त्वचा की ऊपरी सतह कहलाती है दोस्तों ये एपिडर्मिस, ऑप्शन सी। त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? एपिडर्मिस। मनुष्य के आंसू में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? दोस्तों मनुष्य के आंसू में जो एंजाइम होता है वो होता है लाइसोजाइम, ठीक है, ऑप्शन सी, तो इससे जीवाणु मर जाते हैं, ठीक है, लाइसोजाइम। मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी मस्तिष्क, ठीक है, मस्तिष्क जो है दोस्तों इसके अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन नाइनटीन है दोस्तों, नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग प्रयुक्त किया जाता है? दोस्तों नेत्रदान में आंख का जो भाग प्रयुक्त किया जाता है वो होता है कॉर्निया, ऑप्शन डी, ठीक है, नेत्रदान में आंख कौन सा भाग प्रयुक्त किया जाता है? कॉर्निया। दोस्तों जितने भी इस वीडियो में आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ ये बहुत महत्वपूर्ण है, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए आप ध्यान से सुनिएगा। मानव शरीर के निम्नलिखित अंगों में से कॉर्निया किसका भाग है? तो ये कॉर्निया दोस्तों भाग है आँख का, ठीक है, ऑप्शन बी। मानव शरीर के निम्नलिखित अंगों में से कॉर्निया किसका पार्ट है? ये आँख का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है दोस्तों, टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? दोस्तों टाइफाइड से जो प्रभावित होता है आंत, ठीक है, टाइफाइड शरीर, टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? आंत। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लोहा, ठीक है, लोहा।
रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? दोस्तों रक्त का शुद्धिकरण होता है ये किडनी में, ठीक है, ऑप्शन सी। रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? किडनी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? दोस्तों मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया कहते हैं डायलिसिस, ठीक है, ऑप्शन सी। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? डायलिसिस। रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हीमोग्लोबिन के कारण, ठीक है। रक्त में जो लाल रंग होता है किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है दोस्तों, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो हीमोग्लोबिन दोस्तों ये आरबीसी का महत्वपूर्ण घटक है, ठीक है, आरबीसी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है दोस्तों, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑप्शन है रक्ताल्पता का निवारण, लौह का उपयोजन, ऑक्सीजन को ले जाना या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, ऑक्सीजन ले जाना, ठीक है। हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? ऑक्सीजन ले जाना। तो याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है? दोस्तों मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य करता है ये प्लीहा, ठीक है, ऑप्शन ए। मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य करता है प्लीहा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, मानव रक्त का पीएच मान, पीएच वैल्यू कितनी होती है? तो ऑप्शन है दोस्तों 8.1, 8.3, 7.4, 9.1। दोस्तों मानव रक्त का जो पीएच वैल्यू होता है 7.4, ठीक है, ऑप्शन सी 7.4। नाड़ी दर कहाँ से नापा जाता है? नाड़ी दर कहाँ से नापा जाता है? ऑप्शन है धमनी, तंत्रिका, त्वचा, शिरा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन है धमनी से, ठीक है। नाड़ी तंत्र, नाड़ी दर कहाँ से मापा जाता है? ये मापा जाता है धमनी से, ठीक है। और दोस्तों इसके अलावा मैं आपको कुछ और क्वेश्चन बता देता हूँ। मानव हृदय में कितने कोष्ठक होते हैं? तो मानव हृदय में दोस्तों चार कोष्ठक होते हैं। कितने? चार, याद रखिएगा। स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन होता है सेवेंटी टू, बहत्तर बार। मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? तो दोस्तों मनुष्य के शरीर में हृदय को धड़कने के लिए लगता है जीरो पॉइंट एट सेकेंड, ठीक। एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? Zero point eight second. अगला क्वेश्चन है, सोते समय रक्तदाब में क्या परिवर्तन होता है? तो सोते समय दोस्तों रक्तदाब में ये परिवर्तन होता घटता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गति प्रेरक किससे संबंधित है? दोस्तों गति प्रेरक के संबंधित है हृदय से। किससे? हृदय से, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पेस मेकर का संबंध किससे है? दोस्तों पेस मेकर का संबंध है फेफड़ा से। किससे? फेफड़ा से, ठीक है। सॉरी दोस्तों, पेस मेकर का संबंध है वो हृदय से संबंधित है, ठीक है। हृदय याद रखिएगा, फेफड़ा नहीं। पेस मेकर का संबंध किससे है? हृदय से।
अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? तो सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किया दोस्तों हार्वे ने, ठीक है, विलियम हार्वे ने। सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? विलियम हार्वे ने। औसत मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है? औसत मानव मस्तिष्क का वजन होता है दोस्तों 1.36 केजी। कंकाल की मांसपेशियों की अनुमानित संख्या कितनी होती है? तो कंकाल की मांसपेशियों की अनुमानित संख्या होती है दोस्तों 700, ठीक है, ऑप्शन 700, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती है? दोस्तों हमारे शरीर में टोटल मांसपेशियां होती हैं five six five six five six, ठीक है, छः सौ छप्पन, ठीक है। हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती हैं? सिक्स सिक्स फाइव सिक्स, यानी छः सौ छप्पन, ठीक है, तो याद रखिएगा। तो ये थे दोस्तों जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी लगभग फोर्टी क्वेश्चंस। तो यदि आपके लिए हेल्पफुल हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को Subscribe जरूर करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहे, ठीक है। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।